Hola amigos, me llamo Devanshi. Yo tengo tres años. Yo estudio en Misti Mi profesora se llama Babalanti. Me gusta mucho mi colegio. Gracias. Adiós.
भाई जब तीन साल की बच्ची आपके सामने स्पेनिश बोल सकती है तो आप तो फिर without wasting any time start करते हैं आज का vlog. Hola amigos, खमागनी, welcome to my channel Indian tripper. ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो वही थोड़ा अपना ज्ञान हम भी बढ़ा लेते हैं आज। और काफ़ी टाइम हो गया स्पेनिश बोले बोले, तो हमने सोचा कि आज अपने कैमरे के सामने स्पेनिश बोल लेते हैं। तो गाइस काफ़ी टाइम से, मुझे शायद अब डेढ़ साल हो गया है youtube में आए हुए, तो काफ़ी लोगों ने कमेंट करके मुझसे पूछा भाई स्पेनिश कहाँ से करी, स्पेनिश कहाँ से करी। देखिए यहाँ, ये देखिए कमेंट, ये कमेंट भी देखिए, ये वाला भी देखिए, ये वाला भी देखिए, ये वाला भी देखिए, ये वाला भी देखिए, ये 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 भरा पड़ा है, ठीक है। तो मैंने सोचा कि हमारा ज्ञान आपको भी बांट देते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको थोड़े बहुत स्पेनिश फ्रेसेस और स्पेनिश वर्ड स्पेनिश वर्ड्स आपको सिखाने वाला हूँ, जो कि आपकी travel में आपको हेल्प करने वाले हैं अगर आप प्लान कर रहे हैं स्पेन या फिर कोई भी साउथ अमेरिकन कंट्री जाने का। अगर आपको स्पेनिश आ गई तो कम से कम 20 से 21 कंट्रीज़ आप आराम से घूम सकते हो without any problem, without any language barrier. और किसी भी कंट्री की अगर आपको लैंग्वेज आती है तो उस, वो उस, उस कंट्री को एक्सप्लोर करने का मज़ा ही अलग होता है। आप लोकल से घुल मिल सकते हो, आपको कोई भी पागल नहीं बना सकता। एंड then काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं किसी भी कंट्री की लैंग्वेज आने के। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग और आपको कुछ स्पेनिश के वर्ड्स और फ्रेजेस आपको सिखाते हैं। सबसे पहले बा, बात करते हैं ग्रीटिंग्स की। सबसे पहला ग्रीटिंग जो कि वर्ल्ड फेमस है, hola. Hola, hola means hi, hello. तो ओला अगर अपन स्पेल करते हैं ओला को तो वो स्पेल होता है H O L A, hola, होला। बट जब अपन इसको अपन बोलते हैं तो अपन बोलना है ओला, ओला। तो जो भी वर्ड या सेंटेंसेस मैं बोल रहा हूँ उसको मैं दो या तीन बार मैं आपको रिपीट करूँगा ताकि आप लोगों को आराम से इसका प्रोनाउंसिएशन समझ में आ जाए। और नहीं तो रिपीट का बार बार वीडियो को रिपीट करके देखते रहिए, मेरे व्यूज़ बढ़ते रहेंगे और आपकी नॉलेज बढ़ती रहेगी। सिंपल। हाय हो गया। अब अब करते हैं बात बाय की। तो बाय को बोलते हैं आदियोस, Adios, adios, adios. Adios means bye, goodbye. Then comes hasta luego, hasta luego, hasta luego. तो hasta luego का मतलब है फिर मिलेंगे। Hasta luego means see you later. Adios की जगह आप hasta luego भी बोल सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आप जिस बंदे से वापस मिलना चाहते हैं तो उसको उसी को ही बोलना है, आप किसी को भी बोल सकते हैं, चाहे चाहे वो आप शॉप में हो, रेस्टोरेंट में हो। हालांकि आप वापस नहीं आएंगे उस जगह, लेकिन फिर भी अच्छा लगता है, साउंड्स गुड, जिसको भी आप बोलोगे hasta luego. Then comes qué tal, qué tal, qué tal. Qué tal means how is it going और how are you. तो ये जो सेंटेंस है qué tal, how are you और how it's going, ये सेंटेंस आप फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों ही तौर में आप बोल सकते हैं, चाहे बंदा आपसे बड़ा हो चाहे छोटा हो, आप बोल सकते हैं qué tal। Okay, how is it going, cómo está, cómo está। Cómo está है फॉर्मल वे में, अगर आपसे कोई बड़ा है तो उसको बोलना है cómo está, that means how are you. अगर आपसे कोई छोटा है तो उसको इनफॉर्मल वे है cómo estás, cómo estás। Cómo estás means how are you. Informal में आपसे आपका आपकी उम्र के बराबर का या आपसे कोई छोटा है उसको बोल, उससे अगर पूछना है how are you, then आपको बोलना है cómo estás, cómo estás, how are you. Then आप किसी से मिल रहे हैं और आपको मिल के अच्छा लगा, देन उसको बोलना है mucho gusto, mucho gusto, mucho gusto, आपसे मिलके अच्छा लगा, nice meeting you, mucho gusto. तो गाइस जैसा मैं प्रोनाउंस कर रहा हूँ वैसा सेम टू सेम आपको प्रोनाउंस करना है। आप वीडियो को एक बार, दो बार या उस वर्ड को बार बार रिप्ले करके, रिवाइंड करके बार बार सुने, क्योंकि जो मैंने स्पेनिश बोल रहा हूँ, मैं स्पेनिश अभी से नहीं, काफ़ी सात आठ साल से मैं बोल रहा हूँ और मैंने स्पेनिश स्पेन में ही बोला है, स्पेन में ही बोली है और southamerica में भी कई देशों में बोली है। तो आपको प्रोनाउंस सेम इसी तरीके से करना है जैसे मैं आपके आपको बता रहा हूँ अभी इस टाइम। तो स्पेनिश की थोड़ी बहुत स्पेनिश की बात करें तो स्पेन की स्पेनिश अलग है और southamerica की स्पेनिश अलग है। जैसे अपनी हिंदी भाषा, दो दिल्ली में जब हम हिंदी बोलते हैं वो अलग होती है, देन राजस्थान में जो हिंदी बोलते हैं अलग, थोड़ा डायल जो उसका थोड़ा टोन है वो चेंज होता है, देन गुजरात में अलग है, देन साउथ में साउथ में जो हिंदी बोलते हैं वो अलग है। तो वैसे ही पूरे southamerica में जो स्पेनिश southamerica में बोलते हैं वो भी हर एक कंट्री के हिसाब से उसका बहुत थोड़ा बहुत टोन चेंज होता रहता है, जस्ट लाइक अपनी हिंदी भाषा। ठीक है, जब ये नॉर्मली हर एक भाषा में होता है, हर एक कंट्री की खुद खुद के लोकल वर्ड्स ऐड हो जाते हैं और थोड़ा टोन चेंज हो जाता है। देन अपन यूज़ करते हैं normal good morning, good afternoon and good night. तो बता रहा हूँ मैं आपको, buenos días, Buenos dias. Buenos dias means good morning. Buenos dias. South America हो चाहे स्पेन हो, good morning is good morning, buenos dias. Then आता है गुड आफ्टरनून, तो गुड आफ्टरनून के लिए बोलते हैं buenas tardes, buenas tardes, buenas tardes. Then comes good night. Good night के लिए buenas noches, buenas noches, buenas noches. चलिए, ये हो गए नॉर्मल वर्ड्स जो काफ़ी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अपन यूज़ करते हैं, स्पेनिश में यूज़ करते हैं, तो ये काफ़ी आपको हेल्प करेंगे if you are going to these Spanish speaking countries. अब नाउ कम्स बीइंग पोलाइट, मतलब आप पोलाइटली किसी से बात कर रहे हैं तो वो जो मेन जो वर्ड्स हैं वो आपको बताता हूँ। Gracias, gracias, gracias. Gracias means thank you. Gracias. Then gracias बोला किसी ने आपको तो आपको क्या बोलना है? वेलकम. तो वेलकम को बोलते हैं de nada, de nada, de nada, de nada means welcome. Next word lo siento, lo siento, इसका मतलब है सॉरी। देन वर्ड आता है disculpe, disculpe, disculpe. Disculpe means excuse me. So इसको आप यूज करेंगे disculpe, me puede decir la hora por favor? Disculpe, ¿qué hora es? Means excuse me, what's the time? Disculpe, ¿qué hora es? तो disculpe फॉर्मल वे में कोई आपसे बड़ा है तो disculpe बोलना है, और इनफॉर्मल कोई आपसे छोटा है या आपके बराबर का है तो उसको बोलना है disculpa, ¿qué hora es? What's the time? तो disculpe आपको disculpe यूज़ करना है, देन, देन आपका सेंटेंस यूज़ करना है जो भी आप बोलना चाहते हैं। Disculpe, puedo, puedo sentar por favor? Sorry, can I sit here? Then como, कुछ बात आपको समझ में नहीं आई, आपको दोबारा सुनना है, then como what, como, como what. Then comes por favor. Por favor means please, por favor please. Then आपको किसी ने समझाया और एड्रेस पर फॉर एग्जांपल आप कुछ एड्रेस पूछ रहे हैं एंड देन आपको समझ में नहीं आया। फॉर एग्जांपल आप पूछ रहे हैं कि ये बस कहाँ पे जा रही है, दोंदे वास्ते एस्ते, दोंदे वास्ते तो बस, देन वो बोलेगा, समझाएगा आपको और आपको समझ में नहीं आएगा। आपको अगर समझ में नहीं आया तो बोलना no entiendo, no entiendo, no entiendo, I couldn't understand. So guys, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आप ये वीडियो देख के थोड़े बहुत कुछ सेंटेंसेस और कुछ फ्रेजेस आप अपने डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं जब आप जाएंगे southamerica या फिर स्पेन। और अगर आपके किसी दोस्त को स्पेनिश सीखनी हो तो दिस वीडियो को शेयर कीजिए उस बंदे को, और देन थैंक यू ज़रूर बोलेगा वो आपको। If you like the video don't forget to hit the like button and subscribe to my channel for more interesting travel videos and some Spanish learning tips. Thank you very much for watching this video. Till then bye bye, hasta luego amigos. अब मुझे ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। Good night, buenas noches.